तो आज हम mango ice cream बनाएंगे, तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैंने अमूल फ्रेश क्रीम का जो बड़े वाला पैक आता है ना वन लीटर का, वो मैंने यहाँ पर लिया है और उसको एक घंटे के लिए डीप फ्रीज़ कर लिया है। तो उससे क्या होगा, जो हैवी मलाई है ना वो ऊपर आ जाएगी। तो हैवी जो क्रीम है वो आप देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर जम गई है और उसके बाद इसको हमने नॉर्मल फ्रीज़ में रखा था। तो जो हैवी क्रीम है उसको हम निकाल लेंगे। तो ऊपर की यानी कि हाफ़ के जी क्रीम हमने यहाँ पर ले ली है। इसको या तो आप बीटर से बीट कर लें या फिर इसको हैंड विस्कर से भी बीट कर सकते हैं। तीन से चार मिनट के लिए आपको इसे बीट करना है। तो यहाँ पर लगभग तीन मिनट के लिए मैंने इसको लो स्पीड पर बीट किया है और तीन मिनट के बाद हम इसमें आइसिंग शुगर डाल देंगे। आइसिंग शुगर का रेसिपी भी मेरे चैनल पर अवेलेबल है। और ये इसमें डाल दिया है मैंने एक कप मैंगो पल्प। तो अल्फांसो मैंगोज़ यहाँ पर यूज़ किए हैं, बहुत ही मीठे होते हैं, प्लस उनका कलर बहुत अच्छा होता है। तो आइसक्रीम में आपको कलर डालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए कितना प्यारा नेचुरल कलर इसके ऊपर आ गया है। इसको तीन मिनट के लिए हम फिर से बीट करेंगे हाई स्पीड पर, ताकि ये जो इंग्रेडिएंट्स हैं अच्छे से मिक्स हो जाएं और जो क्रीम है वो थोड़ी फ्लफी हो जाए। तो यहाँ पर इस तरीके से आप इसको तीन मिनट के लिए हाई स्पीड पर बीट कर लें। और ये तीन मिनट बीट करने के बाद हमारी जो क्रीम है वो अच्छे से फ्लफी हो गई है और सारे इंग्रेडिएंट्स भी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा आम इसमें ऐसे चंक्स में काट कर डाला है। तो ऐसे डालने से इसका जो फ्लेवर है वो और भी बढ़िया आता है। अब हम इसको एक कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पर इसको ट्रांसफ़र कर लिया है मैंने। और अब क्या करेंगे, इसके ऊपर ना फॉयल पेपर लगा देंगे ताकि इसमें आइस ना जमे अंदर। तो इस तरीके से, और उसके बाद इसका ढक्कन लगाकर हम इसको 10 से 12 घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। तो 12 घंटे के बाद ये जो आइसक्रीम है एकदम बढ़िया बनकर तैयार हो गई है। तो चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। और इसका टेक्सचर और इसकी सॉफ्टनेस आप देखिए और इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आता है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए cravings be your own chef को।